अगर आपने ये सॉन्ग नहीं सुना है, तेरे चेहरे में वो जादू है, तो आप सुनिएगा ज़रूर। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? Welcome back on our YouTube channel conceptual study point. This is Ankush Tiptan और इस वीडियो में हम कवर करेंगे हमारा नेक्स्ट लेसन, Lesson-14, टॉपिक रहेगा Grounded Theory. ठीक है, इसके बाद हम एक वीडियो और करेंगे MPC-05 की और उसके बाद done and next, next book हम शुरू करेंगे MPC-006 statistics in psychology. Okay, तो इस वीडियो में हम Grounded Theory को समझेंगे। इससे पहले मैं एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। MPC-01, 2, 3, 4 और 5 सारी कंप्लीट हो गई हैं। अगर आपने 1 से लेकर 4 तक नहीं देखी है तो Playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। तो कॉन्सेप्ट शुरू होता है Grounded Theory का। क्या होती है Grounded Theory, क्यों इसको क्रिटिसाइज़ किया गया, और सबसे पहला पॉइंट हम इसको समझेंगे कैसे, ये Grounded Theory क्या है, है ना। तो मैं इसको समझाने की कोशिश करूँगा दो एग्जाम्पल से। पहला एग्जाम्पल आपकी लाइफ से रिलेटेड होगा, दूसरा एग्जाम्पल भी आपकी लाइफ से ही रिलेटेड होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो थोड़ा सा इंट्रो देता हूँ मैं Grounded Theory का। क्या होता है Grounded Theory में, आप जैसे कि इसका नाम क्या है, ग्राउंडेड, है ना। तो आप ऐसा समझिए कि यहाँ पर कोई ना आधार है, on the basis of data. जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर क्या है, data. On the basis of data what we are doing, we are going to make a new theory. हम क्या करेंगे, नई थियरी को क्रिएट करने की कोशिश करेंगे, है ना। तो एक डाटा के आधार पर डाटा इकट्ठा करेंगे, बहुत सारा मल्टीपल सोर्सेज से डाटा इकट्ठा करेंगे और नई थ्योरी को बिल्ड कर देंगे। कैसे करेंगे, डाटा को एनालाइज करने के बाद। आप सिर्फ आपको यही समझना था, ठीक है, इतना ही है Grounded Theory में। ओके, क्या करें, मल्टीपल सोर्स से डाटा कलेक्ट करेंगे, उसके बाद एनालाइज करेंगे। और इसका सिंपल सा फंडा क्या है डाटा का, सॉरी Grounded Theory का। मान लीजिए यहाँ पर मैंने डाटा लिख दिया और यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया, एनालाइज लिख दिया। आप डाटा लेंगे, एनालाइज करेंगे, फिर से डाटा लेंगे, फिर से एनालाइज करेंगे, फिर से डाटा लेंगे, फिर से एनालाइज करेंगे, फिर से डाटा लेंगे, एनालाइज करेंगे। ऐसे करते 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 आपके पास है जो थियरी बन जाएगी, Grounded Theory. अब कुछ टर्म्स हैं उनको हम थियरी में डिस्कस करेंगे, लेकिन एक एग्जाम्पल मैं आपको समझाना चाहूँगा कि आप लोगों ने वो गाना सुना है, तेरे चेहरे में वो जादू है, सुना है? शायद सुना हो, लेकिन अगर नहीं सुना है तो ज़रूर सुनिएगा। अगर वो आप सुनेंगे तो आपका है जो क्या हो जाएगा, Grounded Theory का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा भाई साहब। अब ये कैसे हो जाएगा ये भी मैं आपको बताता हूँ। एक कंडीशन रखते हैं, चलिए एग्जाम्पल शुरू हो जाता है। कंडीशन रखते हैं, आपको कोई आ गया है पसंद, ठीक है, इट मे बी पॉसिबल कि आपको कोई लड़का या लड़की, कोई भी, हम यहाँ पर जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे, जिसको जो है वो आप रख सकते हैं, समझ सकते हैं। आपको कोई पसंद आ गया, आपको किसी से क्या हो गया है, प्यार हो गया है, लव हो गया है, मोहब्बत हो गई है, जो भी आप कंसिडर करना चाहें। सो अब आपको आ गया है, कोई बात नहीं। और अब आप अपने फ्रेंड से क्या कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं, करते हैं, सभी करते हैं। तो अब आप क्या करेंगे, अपने फ्रेंड से डिस्कस करेंगे, भाई अब मैं, अब जैसे एग्जांपल है, आप ऐसा मत समझिएगा कुछ भी, तो भाई यार ऐस, वो ऐसा है या ऐसी है, या हम कहेंगे कि दिखने में ऐसा है या दिखने में ऐसी है, आप क्या बताऊं यार उसके बारे में, मतलब मैं बयां नहीं कर सकता, है ना। इस तरह की बातें इट मे बी पॉसिबल होती होंगी और आई होप होती भी होंगी। तो एग्जाम्पल में क्या होता है, आपको टास्क दे दिया जाता है कि आपको क्या लिखना है, अपने लवर के बारे में कुछ ना कुछ लिखना है, राइट डाउन कीजिए, कोई ना कोई खासियत बताइए आप, ठीक है। तो अब क्या होगा, आपने दो पेज भर दिए भाई, हो सकता है काफ़ी सुंदर हो, है ना। आपने क्या कर दिए, दो पेजेस भर दिए यहाँ पर, page number one, page number two, ठीक है। अब ये पेज नंबर वन और पेज नंबर टू ये क्या है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन की जब से आपने उसको देखा, ठीक है, और तब से आपके अंदर जितने भी फीलिंग्स आ रही हैं, इमोशंस आ रहे हैं, उनसे मिलने का मन कर रहा है, बात करने का मन कर रहा है, ठीक है, उनके साथ घूमने का मन कर रहा है, ये सभी आपने जो क्या कर दिया, उस दो पेजेस में आपने राइट डाउन कर दिया। अब बात आती है कि आप क्या करेंगे, मतलब इनमें से क्या करेंगे, हम कोडिंग निकालेंगे। अब आपको क्या करेंगे, ओवरऑल एक गाना बनाना है आपको, ठीक है, एक सॉन्ग राइट करना है। तो आप क्या करेंगे, इनको कोडेड लैंग्वेज में लिख देंगे। अब जैसे मैंने कि गाने में क्या बताया, वहाँ पर क्या लिखता है कि तेरे चेहरे में वो जादू है, हम ये लिखेंगे। तो क्या कहता है वो, तेरे चेहरे में वो जादू है, तेरी हीरे जैसी आंखें, आंखों में लाखों बातें, बातों में रस की बरसातें, मुझ में प्यार की प्यास बढ़ाएं। तेरा एक नज़र, तू एक नज़र डाले, जी उठे मरने वाले, तेरे लब अमृत के प्याले, दिल में पीने की प्यास बढ़ा दे। तो अब आप सेकंड पैराग्राफ में मत जाइएगा, आप पहले से ही काम चलाएंगे। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, इन पेजेस से उसने क्या किया, ये अलग-अलग उसको क्या कर लिया, यहाँ पर हम इसको अलग-अलग कैटेगराइज कर रहे हैं। हमने यहाँ पर क्या किया, कोड बना दिए भाई, क्या कर दिया, कोड बना दिए। अब आप कोड समझते होंगे। अब इनसे आप क्या कर रहे हैं, हर एक एक कैरेक्टरिस्टिक्स को बता रहे हैं कि उसका चेहरा है ना इतना गजब का है, मतलब आप देखेंगे तो आप है जो मंत्रमुग्ध हो जाएंगे, उसकी तरफ अट्रैक्टिव हो जाएंगे, ठीक है, अट्रैक्ट। तो क्या होगा, हीरे जैसी आंखें, आंखों के बारे में बता दिया है, ठीक है, आंखों में हैं बातें और बातों में बरसाते, और वो उसके अंदर है जो प्यार की प्यास है जो बढ़ गई है। तो कहने का मतलब ये था। तो ये कोडिंग है, ये सारे है जो उसके फीचर्स बताएं जिससे वो एक व्यक्ति जो इन्फ्लुएंस हुआ है। तो हम कह सकते हैं ये सारा का सारा जो मामला कहाँ से शुरू हुआ है, चेहरे से। अब ये चेहरे की स्पेलिंग गलत हो गई है ना, तो चेहरे की स्पेलिंग ये है, मैं इसको हिंदी में लिख देता हूँ, चेहरे और फेस। आपने ये देखा होगा सारा का सारा फंडा कहाँ से शुरू हो रहा है, फेस से शुरू हो रहा है, उसकी पर्सनैलिटी से शुरू हो रहा है। जैसे ही आपने किसी को देखा, आपके मन में है जो ये थॉट्स आए, फिर आपने उसके बारे में ऑब्जर्व किया, आपने क्या किया, उसके बारे में इंफॉर्मेशन गैदर की और फिर आपने एक गाना बना दिया कि तेरे चेहरे में वो जादू है, है ना। तो यहाँ पर हो क्या रहा है भाई साहब, आपने कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेने के बाद उसमें से कोडिंग की, कोडिंग करने के बाद एक कैटेगराइज की कि सब कुछ चेहरे के बारे में है और चेहरे और उसकी पर्सनैलिटी के बारे में, ये आप समझ गए। तो Grounded Theory इससे कैसे रिलेट करते हैं? Grounded Theory में भी ऐसा ही होता है। जब भी हम किसी के यहाँ पर हाइपोथेसिस नहीं होती, पहली बात मैं आपको बता देता हूँ क्या होता है यहाँ पर। आपने प्रीवियस थियरीज में क्या देखा होगा कि आप सबसे पहले हाइपोथेसिस फॉर्म करते हैं, उसके बाद आप डाटा कलेक्ट करते हैं, ठीक है, उसके बाद डाटा को एनालाइज करते हैं, ठीक है, और डाटा को एनालाइज करने के बाद जो हाइपोथेसिस को प्रूव और डिस्प्रूव करते हैं, ठीक है, ऐसा करते हैं। लेकिन Grounded Theory में ऐसा कुछ भी नहीं होता। Grounded Theory में ये नहीं होता। Grounded Theory में पहला स्टेप ही क्या है, डाटा को कलेक्ट करना। आपने जैसे मैं यहाँ पर एग्जांपल इसलिए ये फ़नी एग्जांपल दे रहा हूँ ताकि आप इसको अपनी लाइफ से कनेक्ट कर सकें और समझ सकें कि आपने क्या किया, एक लो, एक पर्सन के बारे में लंबा सा पैराग्राफ राइट डाउन किया, पैराग्राफ में छोटी छोटी चीज़ें बाहर निकाली, फिर आपने एक समरी बना दी कि हाँ मैं जो इसके बारे में ऐसा सोचते हैं या ऐसी बात है। तो यही Grounded Theory करती है। एक एग्जाम्पल हम कोविड नाइन्टीन का भी लेंगे। सबसे पहले हम थियरी को पढ़ना शुरू करते हैं, ठीक है। तो Grounded Theory एक क्वालिटेटिव रिसर्च मेथड है, ये भी मैं आपको बताता हूँ। ये एकमात्र ऐसा क्वालिटेटिव रिसर्च मेथड है जिसमें हम क्वांटिटेटिव डाटा यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, एकमात्र ऐसा है। तो ये डेवलप की थी हम कहेंगे ग्लासर एंड स्ट्रेस ने, ऐसे आप कंप्लीट नाम याद कर लीजिएगा, 1967 में, सिक्सटीज़ में नहीं 67 में की थी। So it is approach to generating and developing theories that are grounded in empirical data rather than being based on the preconceived hypothesis, ठीक है। हाइपोथेसिस बेस्ड नहीं होता, जो हमारा रियल टाइम जो हमारा एक्सपीरियंस होता है उससे हम डाटा को गैदर करते हैं और डाटा को गैदर करने के बाद हम उसको क्या करते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं, पैटर्न उसमें से निकालने की कोशिश करेंगे, ठीक है, और फिर हम क्या करेंगे, एनालाइज करने के बाद थियरी फॉर्म करेंगे। सिंपल, और कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो I hope आपको Grounded Theory यहाँ पर समझ में आ रही होगी। एग्जाम्पल आपको थोड़ा सा तो अच्छा लगा ही होगा यार, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है हमारे पास Grounded Theory refer to the process of generation theory which is based on collection of data multiple sources. जैसे कि मैंने बताया अलग अलग सोर्सेज से, ये एकमात्र ऐसी है जिसमें क्वांटिटेटिव डाटा भी यूज़ होता है जब कभी रिक्वायर्ड होता है, जब कभी ज़रूरत होती है, ठीक है। हम क्या करते हैं यहाँ पर डाटा को इकट्ठा करके इनमें कोरिलेशन निकालने की कोशिश करते हैं और फिर उनको कैटेगराइज करके एक थियरी बना देते हैं। तो ये सिंपल Grounded Theory यही थी।
ठीक है, तो अब हम बात करते हैं गोल्स के बारे में। और गोल्स के बारे में बात करने से पहले मैं एक और एग्जांपल आपको समझा देता हूं जिससे आप बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे कि Grounded Theory होती क्या है। जैसे कि मान लीजिए अगर आपके मन में ये क्वेश्चन आता है कि टीचर के लिए कौन-कौन से चैलेंजेस रहे होंगे, अ, ड्यूरिंग द कोविड, कोविड नाइन्टीन, है ना, तो उस पेंडेमिक सिचुएशन में क्या क्या सिचुएशंस, एक टीचर्स की क्या इमोशंस, क्या थॉट प्रोसेस, क्या फीलिंग रही होगी उनके स्टूडेंट्स को लेकर, उनके जो कर्तव्य को लेकर, हम ये कह सकते हैं उनके काम को लेकर। तो हो सकता है हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, अ, आप क्या करेंगे, इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करना शुरू कर देंगे। आप क्या करेंगे, दस टीचर से बात करेंगे, टेन टीचर्स, क्या करेंगे, इंटरव्यू, ठीक है, इंटरव्यू कंडक्ट करते हैं दस टीचर से। आप क्या करते हैं यहाँ पर दस पेजेस को फिल कर लेते हैं। ये ना बार बार मैं एग्जांपल ये पेजेस वाला दे रहा हूँ क्योंकि ना यहाँ पर ना आपको जो स्टेप्स करवाए जाएंगे उनमें ये डायरेक्ट आएगा, और मैं अभी एग्जांपल समझा दूंगा तो मैं सिर्फ स्टेप्स जो स्टेप्स होंगे उनको टिक मार्क करके समझाता चलूँगा, ठीक है। तो आपने क्या किया, दस टीचर से बात की, दस परफॉर्मे तैयार हो गए, दस पेजेस आपको मिल गए, और उन पेजेस में आपने क्या किया, कोडिंग की, इसको कहेंगे ट्रांसक्रिप्ट, ठीक है, ट्रांसक्रिप्शन कहेंगे इसको। और यहाँ पर आप क्या करें, लंबे लंबे पैराग्राफ उनके जो विचार लिख रहे हैं, उनके जो थॉट प्रोसेस है, आपने क्या किया, पैराग्राफ में उतार दिए, ठीक है, पैराग्राफ में आपने राइट डाउन कर दिए। तो अब आपको यहाँ पर क्या पता चला इनसे बात करने के बाद, अब आप इनको क्या करेंगे, कोडिंग करेंगे, coding, open coding, axial coding, selective coding, तीन तरह की कोडिंग होगी, ये भी हम स्टेप्स में कवर करेंगे। तो आप कोडिंग के दौरान आपको क्या क्या पता चला, मैं एक बार जल्दी जल्दी लिख देता हूँ। तो अब हमने यहाँ पर क्या किया, हमने जो इन दस पेजेस से ये इन्फॉर्मेशन निकाल ली कि दस टीचर से हमें क्या पता चला कि उनको जो प्रॉब्लम हो रही थी टेक्नोलॉजी में, स्किल्स और ट्रेनिंग की कमी थी, इंटरनेट कनेक्टिविटी में काफ़ी बार प्रॉब्लम हो रही थी, स्टूडेंट में अटेंशंस की कमी देखने को मिली, एक्टिव पार्टिसिपेशन का नहीं पता चलता था कौन जो स्टूडेंट है जो ज़्यादा पार्टिसिपेट कर रहा है, किसका इंटरेस्ट ज़्यादा है। और घर में जब हम क्लास लगाते थे तो आपने भी देखा होगा, आप जब आप क्लास लगा रहे हो तो आपके आसपास है जो थोड़ा आ, क्या होता है, शोर शराबा होता रहता है, तो आप हो सकता है आपके पेरेंट्स ही आपको आवाज़ लगा ले कि बेटा एक बार इधर आ जाओ। तो at addressing the distraction of at home, यहाँ पर ये होम है, ठीक है। So providing equal educational opportunities. अब इक्वल एजुकेशन आप कैसे ऑनलाइन प्रोवाइड करवा सकते हैं, आप कैसे जानेंगे कि सामने वाले को क्या नीड है, है ना। स्पेशल एजुकेशन जिनको ज़्यादा है ना, थोड़ा एक स्पेशल फोकस, क्या होता है फिजिकल क्लास में हम बच्चे को चेहरे से ही थोड़ा सा एस्टिमेट लगाते हैं कि शायद इसे समझ नहीं आया, तो हम क्या करेंगे इसको एक बार और एग्जाम्पल उसको एड्रेस करके हम जो समझाने की कोशिश करते हैं। तो असेसमेंट मेथड क्या रहेगा, या फिर हम स्टूडेंट की परफॉर्मेंस को ट्रैक करने में थोड़े से नाकामयाब हो जाते हैं।
थोड़े से क्या काफ़ी हो जाते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा अभी जो कोविड के टाइम में जो जो टेंथ और प्लस टू के रिजल्ट्स कैसे हाई आ रहे थे, आपने देखा होगा सभी नाइन्टी प्लस हंड्रेड हंड्रेड समझ रहे हैं। तो वहाँ पर ट्रैकिंग स्टूडेंट की रियल परफॉर्मेंस को ट्रैक करने में काफ़ी प्रॉब्लम हो रही थी। तो इन दस पेजेस से आपने इतनी सारी क्या की जो फीचर्स कोडिंग कर ली, आपने लेबल कर लिया इनको। अब लेबल के लिए आप यहाँ पर क्या कहेंगे कि ये जो कौन से चैलेंजेस आपको देखने को मिले, इसको आपने बोल दिया टेक्निकल इश्यूज बोल सकते हैं, नहीं इशू नहीं बोलेंगे इसको, चैलेंज बोलेंगे, ठीक है, टेक्निकल चैलेंजेस। यहाँ पर हम क्या कहेंगे, स्टूडेंट एंगेजमेंट, है ना, और यहाँ पर क्या किया जाएगा, इक्विटी एंड एक्सेस, इसको कैटेगरी बना दी हमने, और यहाँ पर असेसमेंट, है ना। तो यहाँ पर ये जो चार तरह की कैटेगरी हैं ये बना दी हमने इन नंबर ऑफ चीज़ों से कि ये सभी है ना सिमिलर हैं, ये हमने एक में डाल दी। हालांकि आपको अलग-अलग देखने को मिलेगी, ऐसा आप होता नहीं है कि आपको एक ही ऐसा, ये इसलिए मैंने कर दिया है क्योंकि अब एक कलर वाला आपको समझ में आ जाएगा, टेक्निकल चैलेंजेस एक कैटेगरी बन गई भाई, स्टूडेंट एंगेजमेंट ये एक कलर से डाल दिया, इक्विटी एंड एक्सेस ये एक कलर से डाल दिया। नंबर ऑफ पॉइंट्स आप यहाँ से, तो मैंने सिर्फ थोड़े से लिखे हैं, आप बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो निकाल सकते हैं जब आप किसी रियल, आप किसी रियल टीचर से बात करेंगे, उनसे पता करेंगे कि आप उनका you know experience क्या रहा है उस दौरान टीचिंग के, जो कोविड नाइन्टीन के दौरान उनकी टीचिंग का एक्सपीरियंस क्या रहा है। तो इनसे हमें पता चल गया। फिर हम क्या करते हैं, इनकी कोर कैटेगरी बनाते हैं। क्या करेंगे, इनकी कोर कैटेगरी बनाने के लिए हम इनको ऐसे समझाने के लिए मैं बोल रहा हूँ, तीनों को कनेक्ट करके आप यहाँ क्या कह सकते हैं, ऑनलाइन ट्रांजिशन जो हुआ in teaching during COVID nineteen pandemic या कोविड नाइन्टीन, ओके। तो ये आपने क्या कर दिया, मेन पॉइंट बना दिया और यही हमारी थियरी बनेगी भाई, ये है Grounded Theory. I hope आपको ये एग्जांपल समझ में आ गया होगा। हमने क्या किया, दस टीचर्स का इंटरव्यू लिया, उनसे जो ट्रांसक्रिप्शंस की नंबर ऑफ पेजेस हमने भर दिए, उन पेजेस से हमने लेबलिंग की, कोडिंग की, अलग-अलग है जो, ठीक है, स्टेटमेंट्स को राइट डाउन किया, उन स्टेटमेंट को फिर कैटेगराइज किया और कैटेगराइज करने के बाद उन सभी कैटेगरी को एक कोर कंडीशन में डाल दिया, कोर कैटेगरी में डाल दिया, जो कि एक मेन इशू रहा होगा। हम कह सकते हैं जो ऑनलाइन जो ट्रांजिशन आया during the time of COVID nineteen teaching process में कौन कौन से चैलेंजेस जो टीचर्स को फेस करने पड़े, ठीक है, ये सभी है जो आपको यहाँ से I hope आपको क्लियर हो गया होगा। तो अब चलते हैं, चलिए गोल्स की तरफ।
कोविड की जो, सॉरी कोविड कह रहा हूँ मैं, Grounded Theory की आपको जो डेफिनेशन समझ में आ गई है। अब गोल्स, पर्सपेक्टिव, ये मैं जल्दी जल्दी कवर करके चलूँगा, ठीक है। अब थियरी तो आपको ही पढ़नी होगी, एग्जाम्पल अगर आपको टॉपिक समझ में आ जाएगा तो। तो गोल्स क्या रहेंगे? सबसे पहले थियरी जनरेशन। आपने देखा हमने क्या किया, पूरी प्रोसेस का अल्टीमेट गोल क्या था, थियरी को जनरेट करना, सीधी सी बात है। कंसेप्चुअलाइजेशन, अब क्या हो रहा है, छोटे छोटी जो इन्फॉर्मेशन है उनको हम क्या कर रहे हैं। मैंने आपको MPC-01 की वीडियोस में बताया था कि कॉन्सेप्ट कैसे बनते हैं। इन्फॉर्मेशन हम लेते रहते हैं, जो जो सिमिलर इन्फॉर्मेशन है उनको ऑर्गेनाइज करते हैं, कॉन्सेप्ट बनाते हैं। अभी बनाए ना पीछे, वहाँ पर ये पता चल जाता है कि ये आपके कॉन्सेप्ट धीरे धीरे क्लियर हो जाते हैं जैसे जैसे, और ये कॉन्सेप्ट क्या करते हैं, हमें थियरी को बिल्ड करने में हमारी हेल्प करते हैं। इन डेप्थ अंडरस्टैंडिंग, हम किसी भी एक पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में इन डेप्थ अंडरस्टैंडिंग के लिए Grounded Theory का यूज़ करते हैं, जहां पर हम बिल्कुल बारीक से बारीक चीज़ों का जो स्टडी कर सकते हैं उनको, अंडरस्टैंड। एमरजेंट अप्रोच, अब एमरजेंट अप्रोच क्यों कहा गया है? अब आपका मान लीजिए थियरी को बिल्ड करने से पहले जो स्टेटमेंट थी वो मे बी पॉसिबल डिफरेंट हो आपकी after the creating, after the collecting data. जब आप डाटा को कलेक्ट कर रहे हैं तब आपको ये पता चला अरे यार स्टेटमेंट का नाम ये नहीं होना चाहिए। अब जैसे मैंने शुरुआत में क्या कहा, टीचर्स ने क्या फील किया है ना कोविड नाइन्टीन के दौरान जब उन्होंने टीचिंग की, लेकिन जैसे ही मैंने ओवरऑल देखा कि टीचिंग में ऑनलाइन जो प्लेटफॉर्म था उसका काफ़ी रोल रहा है, तो मैंने क्या कहा कि ऑनलाइन टीचिंग में क्या ट्रांजिशन हुए, है ना, teaching transition due to online platforms during the COVID nineteen, ये मैंने स्टेटमेंट बना दी। तो एमरजेंट अप्रोच क्या कहती है कि जो नेचुरली जो नेचुरली एमर्जिंग एरियाज है, एमर्जिंग जो डाटा है, हम उस पर ज़्यादा फोकस करते हैं as comparison to preconceived notions, understand. तो एमरजेंटिंग अप्रोच हो जाती है। अब पर्सपेक्टिव की बात कर लेते हैं, Grounded Theory के पर्सपेक्टिव क्या होंगे, इंडक्टिव अप्रोच। इंडक्टिव अप्रोच में क्या होता है, हम स्पेसिफिक टू जनरल कर रहे हैं। अब हम एक बार जब हमने किसी एक टीचर से बात की कि इस तरह की जो सिचुएशंस में वो कैसा फील कर रहे हैं कैसी, तो हम उसको जनरलाइज कर सकते हैं सभी टीचर्स पर, ठीक है। एक पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में हम उसे जनरलाइज कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि हर जगह वो अप्लाई हो जाएगी। तो इंडक्टिव अप्रोच का यूज़ करती है Grounded Theory. इंडक्टिव मीन्स होता है स्पेसिफिक टू जनरल, ठीक है। कांस्टेंट कंपैरिजन, अब मैंने आपको शुरुआत में ही क्या बताया था, हम यहाँ पर डाटा लेंगे फिर उसको एनालाइज करेंगे, ठीक है, एनालाइज करेंगे, ऐसे ये चक्र चलता रहता है, साइकिल चलता रहता है। तो डाटा लेंगे, एनालाइज करेंगे, फिर डाटा लेंगे, फिर एनालाइज करेंगे, फिर डाटा लेंगे, फिर एनालाइज करेंगे, ऐसा चलता रहता है। कब तक करेंगे? कांस्टेंट कंपैरिजन आप लेते रहेंगे, लेते रहेंगे, लेते रहेंगे, लेकिन कब तक लेंगे? जब तक आप सैचुरेशन लेवल पर ना पहुंच जाएं। समझ रहे हैं सैचुरेशन किसे कहेंगे? मैंने एक एग्जांपल दिया था कि आपने एक बाउल में एक पानी भर लेना है, आप ये कर भी सकते हैं, खुद भी घर ट्राई करें। एक गिलास में आप पानी लीजिए, उसमें आप one spoon tea sorry two spoon, three spoon, four spoon आप चीनी डालते रहिए। वो तब तक डालिए जब तक है जो चीनी सैचुरेशन लेवल पर वो सॉल्यूशन हमारा ना बन जाए। अब ये सैचुरेशन क्या है यही मैंने समझाया ही नहीं है ना। तो भाई सैचुरेशन वो पॉइंट होता है जहाँ पर you will see that sugar will not able to mix in the water further. एक स्टेज के बाद, एक पॉइंट के बाद जो चीनी होगी वो पानी में घुलनी बंद हो जाएगी, जिसको हम कहते हैं सैचुरेशन पॉइंट। ऐसा ही थियरी में होता है। कांस्टेंट कंपैरिजन के अंदर क्या होता है, हम तब तक थियरी को कलेक्ट, हम तब तक डाटा को कलेक्ट करते रहेंगे जब तक हमें सेम इन्फॉर्मेशन ना मिलने लग जाए। समझ रहे हैं कि मान लीजिए मैंने फिर से किसी टीचर से, ग्यारहवीं टीचर से बात की और मुझे सेम इन्फॉर्मेशन मिल रही है, तब मैं वहाँ पर डाटा जो कलेक्ट करना स्टॉप कर दूंगा, रुक जाऊंगा, भाई अब इतना डाटा सफिशियंट है। ओके, कंटेक्चुअलाइजेशन। कंटेक्चुअलाइजेशन मीन्स क्या होगा, हम पर्टिकुलर कल्चर, एक सोशल कंटेक्स्ट को लेकर थियरी को बिल्ड करते हैं, हम है जो डाटा कलेक्ट करना शुरू करते हैं। ओके, एब्स्ट्रैक्शन मीन्स काफ़ी चीज़ें हमारी एब्स्ट्रैक्ट होती हैं, हम ऐसा नहीं है कि जो चीज़ें हमें दिख रही हैं, है ना। अब हमने जब टीचर से बात की तो उन चीज़ों के बारे में भी हमें इन्फॉर्मेशन मिली जो हमारे सामने नहीं थी। अंडरस्टैंड? प्रैक्टिकल एप्लीकेशन मीन्स हम मोस्टली क्या करते हैं, उन चीज़ों के बारे में स्टडी करते हैं जो रियल, रियल वर्ल्ड में हम एक्सपीरियंस करते हैं, तो प्रैक्टिकली वो एप्लीकेबल होंगे। अंडरस्टैंड? तो ये पॉइंट्स है जो क्या हैं, गोल्स हैं हमारे Grounded Theory के। I hope आपको क्लियर हो गए होंगे। अब एग्जाम्पल्स अगर आपको दोनों समझ में आ गए हों तो अब आपको ये थियरी बिल्कुल क्लियर हो जानी चाहिए। फिर भी अगर कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट कीजिए कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो अब बात करते हैं स्टेप्स ऑफ Grounded Theory, कौन-कौन से स्टेप्स हैं। अब देखिए काफ़ी ईजी है, मैं सिर्फ आपको अब बता के चलूँगा, ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। तो डाटा कलेक्शन क्या करते हैं, सबसे पहले आपने टीचर्स से डाटा कलेक्ट किया, उनसे बात की, इंटरव्यू किया, ऑब्जर्वेशंस की। ऑब्जर्वेशंस तो आप अपने लवर वाले पॉइंट में करेंगे, ठीक है, जिससे आप पसंद करते हैं, जिससे आप प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, उसको क्या करेंगे आप ऑब्जर्व करेंगे, उससे इंटरव्यू तो कर नहीं सकते, है ना। तो वहाँ पर क्या होगा, आप डाटा को कलेक्ट करेंगे, इन्फॉर्मेशन जितनी हो सके उतनी कलेक्ट करेंगे। ओपन कोडिंग क्या कहती है, open coding which involve breaking down the data into smaller unit. हमने क्या किया था, जो कंप्लीट जो ट्रांसक्रिप्शंस वहाँ पे लिखाई थी उनको छोटी-छोटी यूनिट्स में, कोड्स में हमने ब्रेक कर लिया था, और ये कोड्स रिप्रेजेंट करते हैं आइडियाज़, कॉन्सेप्ट्स, थीम्स, इस डाटा के अंदर क्या इंक्लूड है। Okay, The goal is remain to open to all possible interpretations and not constrained to analyze with preconceived notions. यहाँ पर आपने देखा होगा जब मैंने एग्जाम्पल यहाँ पर देखिए, हमारा इसमें कोई भी रोल नहीं है। हमने जो पहले हम सोचते थे कि यार ऑनलाइन टीचिंग में ना ऐसा होता होगा, हमने कुछ भी नहीं किया। हमने अपनी जो प्री कंसीव नोशंस थी उनको आगे नहीं आने दिया। हमने जितना भी डाटा कलेक्ट किया टीचर से इंटरव्यू करने के बाद सबसे पहले ट्रांसक्रिप्शंस की उसको ब्रेक किया, जो नंबर ऑफ पैराग्राफ्स थे उनको ब्रेक किया, इन्फॉर्मेशन डाटा कलेक्ट करने के बाद उसको ब्रेक किया, जिसको ओपन कोडिंग कहेंगे। ये वाली जो पर्पल, रेड, ब्लू और येलो, ये क्या है हमारी ओपन कोडिंग, ठीक है। यहाँ पर हम चीज़ों को ब्रेक कर रहे हैं छोटी-छोटी चीज़ों में, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, एक्सियल कोडिंग। एक्सियल कोडिंग क्या कहती है, organise the codes into broader categories. हमने कैटेगराइज किया डाटा को जो कि रिलेशनशिप बिल्ड करता है, ठीक है। किसके अंदर टेक्निकल जो चैलेंजेस आ रहे थे उसमें सब कैटेगरीज थी। कौन सी थी कि हमारे पास प्रॉपर स्किल्स नहीं है, ट्रेनिंग नहीं है, इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है, तो दोनों एक दूसरे से रिलेट करती हैं, दोनों में रिलेशनशिप है, तो वे रिलेशनशिप एक कैटेगरी बन जाती है। हम कैटेगराइज कर रहे हैं डाटा को, ठीक है। उनके बीच में identify, we just try to find identi we just try to find the connections between codes जो हमने बनाए हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास सेलेक्टिव कोडिंग। सेलेक्टिव कोडिंग क्या कहता है भाई साहब? अब सेलेक्टिव कोडिंग क्या कहेगा, हम यहाँ पर सेंट्रल कॉन्सेप्ट बना देंगे, कोर कॉन्सेप्ट, सेंट्रल कैटेगरी, जो हमारे कंप्लीट फिनोमिना को क्या करेगी, रिप्रेजेंट करेगी कि भाई हम ये करना चाहते हैं, है ना। तो आपने देखा वहाँ पर हमारा क्या था, तेरे चेहरे में वो जादू है, ये हमने उसके चेहरे के जादू को एक कोर कैटेगरी बना डाला, सही है ना। तो सेलेक्टिव कोडिंग, आई होप आपको एग्जाम्पल में मज़ा आया होगा, ठीक है। तो आप फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अब बात आती है मेमो राइटिंग। मेमो राइटिंग क्या होती है? आपने सैमसंग के मोबाइल फ़ोन में देखा हो, अगर नहीं देखा है तो आप अभी देख सकते हैं। मेरे पास गैलेक्सी एस ड्यूस टू था सैमसंग को काफ़ी टाइम पहले, जब मैं टेंथ में था। तो क्या था उस टाइम उसके अंदर ना एक टी मेमो के नाम से एप्लीकेशन आता था, टी मेमो के नाम से। उसने काफ़ी मदद की मुझे यहाँ पर मेमो राइटिंग को समझने में। तो हम उस टी मेमो में क्या कर सकते थे, अपनी डेली टास्क लिख सकते थे, ठीक है, अपनी शायरी लिख सकते थे, है ना, जो अभी हम कर रहे थे वो लिख सकते थे, अपने जो इमोशंस, जो भी हमें जो भी हमें लगता था वो हम लिख सकते थे। तो मेमो राइटिंग वही है भाई, जब हम डाटा को कलेक्ट कर रहे हैं, थियरी बनाने के लिए चल पड़े, तब हम वहाँ पर मेमोज लिखते हैं, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे ये चीज़ें होती हैं, तो उसको मेमो राइटिंग कहते हैं। जितनी भी इंफॉर्मेशन मिल रही है हम उसको लिखते जा रहे हैं। थियोरेटिकल नोट में क्या होगा, हम थियरी लिखेंगे। The note contain details regarding how a textual data base is related to the existing literature of the study concern. अब ये जो मैं बता रहा हूँ ना, आप जब एग्जाम्पल्स को इनसे कोरिलेट करेंगे तो आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है, ठीक है। थियोरेटिकल नोट हो गया। फील्ड नोट, जब आप टीचर से एक्चुअली में बात करें, जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको लग रही है, अच्छा फील्ड नोट, थियोरेटिकल नोट, जो आपको बाद में क्या करेंगे, सोर्स बनेंगे इन्फॉर्मेशन के, अच्छा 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 ये वाली बात थी तो इससे ना ये रिप्रेजेंट हो रहा है, तो हम ऐसी जो फील्ड नोट लिखेंगे। कोड नोट्स, कोड नोट्स क्या होगा, जैसे कि हम अपनी जो आ, दोस्त से कैसे बात करते हैं, फ्रेंड सर्कल में कैसे बात करते हैं, अच्छा तुम लोगे, तो ये क्या होता है, कोड वर्ड है। तो ऐसे ही हम यहाँ पर भी करते हैं। Prepare notes by naming, labelling और categorising things, properties and events. The code notes are those notes which discuss the code of such labelling, जो कि क्या करेंगे, इनको लेबल प्रोवाइड कर देंगे। अंडरस्टैंड, समझ रहे हैं ना, कोडेड वर्ड, हम कहेंगे कोड लैंग्वेज में बात कर रहे हैं। तो वो क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर कैटेगरी को, जैसे ही मैंने कहा कि यार तुम लोग, अब पॉसिबल है कि आप जा रहे हो वहीं पर, है ना, जा रहे चले गए होगे रेड लेबल के पास। तो अब देखिए, जैसे मैंने अब रेड लेबल बोला तो काफ़ी स्टूडेंट्स हो सकता है, है ना, तो वहाँ पर विस्की के पास पहुँच गए होंगे और काफ़ी स्टूडेंट हो सकता है रेड लेबल जो तुलसी वाली अदरक वाली चाय आती है वहाँ पर पहुँच गए हों। तो ये कोडेड नोट्स होते हैं जो कि हमें इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा, यहाँ तक मेमो राइटिंग हो गया। फिर हम थ्योरेटिकल सैम्पलिंग करेंगे। थ्योरेटिकल सैम्पलिंग क्या है, एक प्रोसेस है जहाँ पर हम डेलिबरेटली डाटा को कलेक्ट करते हैं, एडिशनल डाटा। क्यों करते हैं हम थ्योरेटिकल सैम्पलिंग? मीन्स हमने दस टीचर्स की बात कर ली, दस टीचर्स से बात किया, इंटरव्यू लिया, लेकिन हमें कहीं ना कहीं लग रहा है कि हो सकता है हमें एक टीचर से और बात करनी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, एक टीचर को और बुलाएंगे, उनसे बात करेंगे, हम चले जाएंगे, ऐसा नहीं है। तो वहाँ पर डेलिबरेटली हम कलेक्ट कर रहे हैं डाटा को ताकि हमें सैचुरेशन जो लेवल है इंफॉर्मेशन में वो हमारा कंफर्म हो जाए, कोई प्रॉब्लम ना रहे, ठीक है, हम अपनी जो रिसर्च को रिफाइन कर सकें, ठीक है। कांस्टेंट कंपैरिजन, लगातार कंपैरिजन चलती रहेगी जब तक आप सैचुरेशन लेवल पर ना पहुंच जाएं। आ गया ना थ्योरेटिकल सैचुरेशन लेवल, और फिर थ्योरेटी डेवलपमेंट हो जाएगी। तो हो गया आपको क्लियर, कितना आसान था Grounded Theory, है ना। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया ना, तो क्रिटिसिज्म और कर लेते हैं, थोड़ा सा जल्दी जल्दी करते हैं आप। अब एक बार जब आपको दोनों एग्जाम्पल्स क्लियर हो जाएंगे ना, जब आप एक बार ये रीडिंग लेंगे, that's it, done हो गया बिल्कुल, ठीक है। अब क्रिटिसिज्म क्यों हुआ भाई साहब, इसके अंदर ना टाइम और रिसोर्सेज दोनों ज़रूरी है। जैसा कि मैंने बताया कि Grounded Theory में मल्टीपल रिसोर्सेज से डाटा कलेक्ट किया जाता है, है ना, तो टाइम भी लगेगा यार उसमें। अगर मान लीजिए we have no resources, no we have no multiple resources, तो हम Grounded Theory conduct नहीं कर सकते। सब्जेक्टिविटी, अब ऐसा देखा गया, ऐसा देखा जाता है कि मान लीजिए रिजल्ट्स हैं, अब मैंने क्या किया, टीचर से बात की, ऐसे ऐसे रिजल्ट्स आपको कोविड नाइन्टीन के टीचिंग एक्सपीरियंस में देखने को मिले, लेकिन यही, यही थियरी हमने किसी और स्टेट के टीचर्स पे बात की तो वो वैलिड नहीं हो रही, वहाँ पर सब्जेक्टिविटी दिख रही है कि रिसर्चर यार कैसे ऐसा हो सकता है, समझे। सब्जेक्टिविटी मीन्स अपना पॉइंट ऑफ व्यू वहाँ पर कहीं ना कहीं ऐड दिखाई दे रहा है, तो इसीलिए सब्जेक्टिविटी की वजह से भी उसको क्रिटिसाइज़ किया गया। लैक ऑफ प्री स्पेसिफिकेशन, अब ये कहता है भाई हाइपोथेसिस नहीं है ना तो मज़ा नहीं है रिसर्च करने में, प्री स्पेसिफिकेशन, जो प्री स्पेसिफिकेशंस नहीं है तो हाइपोथेसिस की कमी की वजह से इसको क्रिटिसाइज़ किया गया।
काफ़ी कॉम्प्लेक्स कंसीडर की जाती है, एब्स्ट्रैक्ट थियरी है कि हमें पहले सोचना पड़ता है कि अच्छा ऐसा हुआ होगा, ऐसा हुआ होगा, तो चलिए फिर हम क्या करते हैं, डाटा कलेक्ट करना शुरू कर देते हैं। <coughs> कॉम्प्लेक्स सिचुएशंस है, इसीलिए limited guidance for novice researcher. Novice researcher कौन होते हैं? जो बिल्कुल नए नए रिसर्चर हैं, ठीक है, जो नौसिखिया हम जिसे कह देते हैं, उनके लिए Grounded Theory काफ़ी मुश्किल है क्योंकि उनको कोडिंग आनी चाहिए। अब कोडिंग में भी ओपन, सेलेक्टिव, एक्सियल, ये मतलब समझ रहे हैं, चीज़ों के बीच में रिलेशनशिप, पैटर्न फाइंड आउट करना आना चाहिए। तो उस जो नोवियस रिसर्चर्स हैं उनके लिए काफ़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, है ना। एथिकल कंसर्न्स, यहाँ पर काफ़ी एथिकल इश्यूज़ भी देखने को मिले हैं और डाटा पर ये रिसर्च है जो काफ़ी रिलाई करती है। जैसा कि मैंने बताया, पहला स्टेप ही क्या है, डाटा को कलेक्ट करना। अगर हम डाटा ही कलेक्ट नहीं करेंगे तो हमारी रिसर्च Grounded Theory कंप्लीट ही नहीं होगी। कंप्लीट कहाँ से होगी भाई, शुरू ही नहीं हुई होगी, है ना। तो डाटा पर ओवर रिलाई कर रही है, ऐसा कहा जाता है क्रिटिसिज्म में। इम्प्लीकेशंस की बात करें तो थियरी को डेवलप करने में, कॉम्प्लेक्सिटी को समझने में, प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस में और होलिस्टिक व्यू पॉइंट्स को समझने में हमारी मदद करती है। तो देखिए, मैंने अब की यहाँ पर इस वीडियो में थियरी को बहुत कम टच करने की कोशिश की है और आपको एग्जाम्पल से ही समझाने की कोशिश की। आई होप आपको एग्जाम्पल्स दोनों ही समझ में आ गए होंगे। अगर आपने ये सॉन्ग नहीं सुना है, तेरे चेहरे में वो जादू है, तो आप सुनिएगा ज़रूर, है ना। ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ हो जाएगा, एक बार सुनेंगे तो आपको इस रिसर्च के बारे में हमेशा के लिए आप याद रख पाएंगे, इन चीज़ों को रिलेट कर पाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर कंटेंट अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, फीडबैक हमें ज़रूर दीजिए, ठीक है। तो नोट्स आपको पता ही है, Rs.9 पे करना होगा आपको। कॉन्टैक्ट, व्हाट्सएप, ईमेल दोनों डिस्क्रिप्शन में उनकी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। टेलीग्राम और यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। दैट्स इट, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video, have a nice day.